अभी तू सो जा, कल सुबह जाकर ले आना।
दोस्तों box office पे इस वक्त काफ़ी बड़ी बड़ी फिल्में चल रही है, पर आज हम आपको बताएंगे बीस्ट मूवी के अभी तक के box office collection के बारे में। साथ ही साथ हम बात करेंगे केजीएफ के अभी तक के 16 दिनों के box office collection के बारे में, और दोस्तों आपको बताएंगे RRR मूवी के 35 डेज के box office collection के बारे में। साथ ही साथ दोस्तों हम बात करेंगे जर्सी मूवी के भी 8 दिनों के box office collection के बारे में। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको इन सभी मूवी के अपडेट जानना अच्छा लगता है और पब्लिक रिव्यू देखना अच्छा लगता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए शुद्ध हिंदी में सबसे पहले। दोस्तों अगर हम बात करें सबसे पहले फिल्म बीस्ट की, तो दोस्तों आप सभी को पता है कि रॉ एजेंट के ऊपर बनाई गई बेहतरीन फिल्म बीस्ट है, जिसके अंदर आपको Thalapathy Vijay sir and Pooja Hegde ma'am काम करते हुए नजर आती है। दोस्तों ऑडियंस को फिल्म काफ़ी ज़्यादा पसंद आई और फिल्म का कलेश हुआ था kgf chapter 2 से। दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म का इंडियन नेट कलेक्शन हो चुका है 128 करोड़ 74 लाख रुपए का। फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन 141 करोड़ 30 लाख रुपए हो चुका है। फिल्म ने ओवरसीज से 60 करोड़ 70 लाख रुपए कमा लिए हैं और फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन 202 करोड़ रुपए हो चुका है। और दोस्तों फिल्म का बजट केवल 150 करोड़ था, यानी कि दोस्तों यहाँ पर Beast film already super duper hit हो चुकी है। इसी के साथ दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म kgf chapter 2 की, तो आप सभी को पता है दोस्तों कि kgf chapter 2 का जो बज़ बना हुआ था वो शायद से किसी और फिल्म का बना हो, पर दोस्तों यहाँ पर RRR मूवी ने कलेक्शन के मामले में kgf chapter 2 को काफ़ी ज़्यादा पीछे छोड़ दिया है। दोस्तों अगर बात करी जाए तो kgf chapter 2 का अभी तक का इंडियन नेट कलेक्शन 668 करोड़ रुपए बताया जा रहा है, पर दोस्तों यहाँ पर इस फिल्म का लाइफ टाइम कलेक्शन 1500 करोड़ रुपए बताया जा रहा है। और दोस्तों यहाँ पर kgf chapter 2 केवल 1500 करोड़ के ऊपर जाके रुक जाती है, क्योंकि दोस्तों फिल्म के जो राइट्स है वो 550 करोड़ रुपए में बेचे गए हैं। अगर उसको भी इंक्लूड करते हैं तो ये फिल्म 2150 करोड़ रुपए ही कमा पाई है। पर दोस्तों बात करें कि kgf chapter 2 के सही में 1500 करोड़ रुपए कमा पाएगी तो ये हमको वक्त ही बताएगा। चलिए दोस्तों अब हम नजर डालते हैं फिल्म RRR पे। आप सभी को पता है कि एस एस राजामौली के डायरेक्शन में बनने वाली बेहतरीन फिल्म RRR, जिसके अंदर जूनियर एनटीआर, रामचरण, आलिया भट्ट और अजय देवगन जैसे बेहतरीन एक्टर काम कर रहे थे। फिल्म ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली थी 133 करोड़ रुपए की। फिल्म का दोस्तों इंडियन नेट कलेक्शन 768 करोड़ रुपए आ रहा था और इस फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन 1440 करोड़ रुपए का था। पर दोस्तों अगर इस कलेक्शन के अंदर आप इंक्लूड कर लो RRR के प्री रिलीज बिजनेस को, तो दोस्तों इस फिल्म का जो टोटल कलेक्शन होता है 2330 करोड़ रुपए का, यानी कि दोस्तों यहाँ पर यह फिल्म सभी फिल्मों को पीछे छोड़ते हुए साउथ की आगे बढ़ चुकी है और दोस्तों कमा चुकी है 2330 करोड़ रुपए, जो कि एक भारत की फिल्म के लिए काफ़ी बड़ा बिजनेस है।
इसी के साथ अगर हम नज़र डालें हमारी आखिरी फिल्म जर्सी पे, तो दोस्तों जर्सी फिल्म में आपको शाहिद कपूर, मनुरल ठाकुर और पंकज कपूर जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आते हैं। दोस्तों फिल्म ने अपने पहले दिन की ओपनिंग ली थी तीन करोड़ नब्बे लाख रुपए की और फिल्म ने अपने पहले हफ्ते में इक्कीस करोड़ अट्ठाईस लाख का टोटल कलेक्शन कर लिया था। पर दोस्तों फिल्म का ग्रॉस कलेक्शन रहा पच्चीस करोड़ रुपए और फिल्म ने ओवरसीज से कमा लिए दस करोड़ रुपए, जिसका वर्ल्ड वाइड ग्रॉस कलेक्शन हो चुका है पैंतीस करोड़ रुपए का। दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और ऑडियंस इस फिल्म को फिर भी देखने जा रही है। अब दोस्तों आपको इन चारों में से कौन सी फिल्म अच्छी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा और आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।